पश्चिम बंगाल में हुई दरिंदगी को लेकर पूरे देश में गुस्सा है।
क्या आप अभी भी माता पिता बनने का सपना देख रहे हैं? अपोलो फर्टिलिटी के साथ अपने माता पिता बनने का सपना पूरा करें। मुफ्त परामर्श के लिए double nine five three double eight nine three six seven पर कॉल करें।
और मेरठ मेडिकल कॉलेज के तमाम रेजिडेंट डॉक्टर हड़ताल पर चले गए हैं। और ये देखिए किस तरीके से यहाँ पर जो अपनी आवाज़ है वो बुलंद करते नजर आ रहे हैं, बेहद गुस्से में हैं और ये गुस्सा इन तमाम रेजिडेंट डॉक्टर्स के चेहरे पर भी नजर आ रहा है। इन तमाम स्लोगन को पढ़ लीजिए कि हिंसा या दुर्व्यवहार तो नहीं होगा इलाज, सोच बदलो हमें नहीं। और ये स्लोगन और इन लोगों के चेहरे का गुस्सा ये बताने के लिए काफ़ी है कि आखिर पश्चिम बंगाल में जो हुआ, जो एक ट्रेनी डॉक्टर्स के साथ दरिंदगी हुई, उस दरिंदगी और हत्या के बाद इसी तरीके से पूरे देश में आक्रोश देखने को मिल रहा है। क्या इन लोगों की मांगे हैं, क्या ये लोग चाहते हैं, इन्हीं से एक एक करके बात करने की कोशिश करूंगा। आपसे ये जानना चाहूंगा मैं, ये बताइए जिस तरीके से पश्चिम बंगाल में दरिंदगी हुई, लोगों की आंखों में आंसू हैं, चेहरे पर गुस्सा है, गम भी है, क्या आप लोग चाहते हैं?
हम भी वही चाहते हैं जो वहाँ पे हुआ वो दोबारा से कहीं और रिपीट ना हो, इसलिए हम स्ट्राइक कर रहे हैं। और जो वहाँ पे हुआ उसको सही उस, उस जो कैदी वो जो रेपिस्ट है उसे कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए, यही हमारी डिमांड है। और जितने भी डॉक्टर्स हैं उनके साथ वापस से कोई हिंसा ना हो, इसके लिए गवर्नमेंट द्वारा सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट लगाया जाए, ये हमारी डिमांड्स हैं।
हम्म। पिछले कई दिन से इसी तरीके से आंदोलन की राह पर हैं आप लोग?
हाँ जी बिल्कुल, हमें आज पांचवा दिन है जब हम स्ट्राइक पे बैठे हुए हैं।
हम्म, लेकिन जिस तरीके से पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है और उसको लेकर जो भी करा, लोगों की रूह कांप रही है, आपको लग रहा है कि देश इस तरीके से बदल रहा है और एक ऐसी घटना हो गई जिसने शर्मसार कर दिया?
बिल्कुल, कल हम इंडिपेंडेंस डे मना रहे हैं और एक तरफ हम इंडिपेंडेंस डे मना रहे हैं और एक तरफ हम लोगों की सोच तक नहीं बदल पा रहे हैं आज के टाइम पर। लोग ये कहते हैं ना, जो पिछली बार कांड हुआ था कि लड़की ने कपड़े छोटे पहने होंगे, रात में लेट नाइट गई होगी, कुछ गलती उसकी रही होगी। इसमें मैं पूछती हूँ कि कोई कह सकता है कि उस डॉक्टर की क्या गलती थी? क्या वो कहीं घूमने गई हुई थी नाइट में? क्या वो अपना काम नहीं कर रही थी? उसकी क्या गलती थी कि उसका रेप और मर्डर किया गया? बताइए। मैं पूरे जितने भी लोग हैं जो इस न्यूज़ को देख रहे हैं, मैं चाहती हूँ उनसे पूछना चाहती हूँ कि क्या गलती रही उसकी, उसने क्या ऐसी कमी कर दी कि जिसकी वजह से उसे रेप और मर्डर किया गया। पूरा हिंदुस्तान शर्मसार है जो भी हुआ है उस पर।
पूरा हिंदुस्तान शर्मसार है। सर देख रहा हूँ तमाम लोगों में गुस्सा है और ये देख रहा हूँ पिछले कई दिनों से आप भी बैठे हैं। आईएमए ने भी 24 घंटे की जो ओपीडी है उनको ठप करने का ऐलान कर दिया है। आपको लग रहा है कि अभी ऐसे लोगों की सोच बदलने और सख्त एक्शन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए?
सर देखिए, बहुत ज़्यादा आवश्यकता है इस चीज़ की और जो घटना उस दिन हुई वो बहुत अप्रिय घटना थी और उसके बाद भी सिस्टम प्रॉपर तरीके से उसमें इंटरवीन नहीं कर पाया और बुधवार की रात को फिर से डॉक्टर्स के साथ अराजकता की गई उसी मेडिकल कॉलेज में।
लगभग आप मान के चलिए एक से दो हज़ार लोगों द्वारा वहाँ पे तोड़फोड़ करी गई, एविडेंस मिटाने का प्रयास किया गया। तो ये कम्प्लीटली सिस्टम का फेलियर इसमें नज़र आता है और इसमें ज़रूर सख्त से सख्त कानून बनाए जाने की बहुत आवश्यकता है।
देखिए, सख्त कानून बनाए जाने की बहुत आवश्यकता है। कुछ और भी जो डॉक्टर्स हैं, जो रेजिडेंट डॉक्टर्स हैं, उनसे भी बात करूंगा और उनसे भी आप ये देखिए कि किस तरीके से स्लोगन को आप, आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। सीधा लिखा है, सोच बदलो हमें नहीं। और सोच किसकी बदलने की ज़रूरत है, किस तरीके से आक्रोशित है, आपसे जानना चाहूँगा। सोच बदलो हमें नहीं।
सर, हमें जनता की सोच बदलने की ज़रूरत है। मतलब जो अभी हमारे साथ हो रहा है, एक डॉक्टर के साथ हुआ है, तो सिर्फ डॉक्टर ही प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं? क्यों आम जनता सामने नहीं आ रही है? ये सोच बदलने की ज़रूरत है। क्यों सब लोग हमारे सपोर्ट में नहीं खड़े हुए? क्यों हम ही लोग सिर्फ मार्च में हैं? क्यों आम जनता मार्च में नहीं है? क्या ये कोई छोटी बात है? जो ब्रुटैलिटी उस, उस डॉक्टर के साथ हुई है, जिस तरीके से मर्डर और रेप किया गया है, क्या वो कोई छोटी बात है? तो क्यों सिर्फ डॉक्टर ही स्टैंड ले रहे हैं? हमें ये सोच बदलनी है।
अच्छा, ये हमें सोच बदलनी है। और देखिए, वाकई जब आ, बात बिल्कुल कायदे की है कि देश की बेटी है और देश की बेटी के लिए अगर इस तरीके से आवाज़ नहीं उठाई जाएगी तो फिर क्या होगा। एक और दूसरा स्लोगन है, आप ये देख लीजिए कि हिंसा या दुर्व्यवहार तो नहीं होगा इलाज, और अगर डॉक्टर नहीं इलाज करेंगे, एक बड़ी जिम्मेदारी इन लोगों के कंधों पर होती है। धरती के भगवान कहे जाते हैं, और जब भगवान के साथ इस तरह की घटनाएं हो जाती हैं तो गुस्सा कुछ इसी तरीके से दिखता है। आप भी बैठे हैं, उम्मीद लगाए बैठे हैं, सख्त एक्शन होगा।
अभी तो कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन हम मांग करते हैं कि जितना जल्दी से जल्दी एक्शन हो जाए उतना अच्छा है, नहीं तो हड़ताल चलती रहेगी।
हम्म, आर पार की है लड़ाई
आर पार की।
सर, बिल्कुल आर पार की लड़ाई के बैठे हैं।
हाँ बिल्कुल इमर <clears throat> अगर अभी कुछ नहीं हुआ एक दो दिन में तो दो दिन बाद या एक दिन बाद इमरजेंसी बंद करने की सोच रखी है पूरी।
अच्छा, इमरजेंसी ठप कर देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बिल्कुल।
तो देखिए, जो डॉक्टर्स हैं वो सीधा गुस्से में हैं और सीधा ऐलान ये कर रहे हैं कि जो इमरजेंसी है उस इमरजेंसी को भी ठप कर देंगे। कुछ और जो रेजिडेंट डॉक्टर्स हैं उनसे भी मैं बात करने की कोशिश करूंगा। एक लड़की है, एक परिवार के लोगों ने एक सपना देखा था, बेटी है, देश के लिए कुछ करेगी, बड़ी डॉक्टर बनेगी, और एक इस तरह की घटना हो जाना कितना दिल को झकझोरने वाली घटना आप लोगों को लगता है?
जब भी हमारे घर वाले हमें घर से बाहर भेजते हैं, किसी भी लड़की को बाहर भेजते हैं कि वो डॉक्टर बने या वो किसी भी काम से बाहर जाती है, तो उसके घर वाले ये दूर तक भी नहीं सोचना चाहते कि उसके साथ ऐसा कुछ गलत हो जाए। और जब कुछ ऐसा हो गया है, वो भी हॉस्पिटल के अंदर, जहाँ पर डॉक्टर दूसरों की सेवा के लिए हैं और उनके साथ ऐसा कुछ गलत हो जाता है, तो फिर गुस्सा होना हमारा जायज़ है।
क्या कड़ी कार्रवाई चाहते हैं आप लोग?
हम लोग बस सरकार से, प्रशासन से बस इतना ही चाहते हैं कि हमारी एटलीस्ट सेफ्टी के लिए कोई एक्ट बनाया जाए। एटलीस्ट हमारे, जब हम लोग डॉक्टर एक सेवा के लिए कार्यरत है, तो एटलीस्ट हमारी सेफ्टी के लिए भी कुछ होना चाहिए।
हमारी सेफ्टी के लिए। और देखिए, सेफ्टी ज़रूरी है, घर से कोसों दूर जाती हैं लड़कियां हैं, दुनिया चांद पर पहुंच गई, लेकिन फिर भी ऐसी जो सोच लोग रख रहे हैं। कुछ और रेजिडेंट डॉक्टर हैं, उनसे भी बात करूंगा मैं। आप ये बताइए, देख रहे हैं पूरे देश में गम है, पूरे देश में गुस्सा है, जो गर्ल्स हैं उनकी सेफ्टी को लेकर भी सवाल खड़ा होने लगा है कि एक डॉक्टर जो अपनी जो उसकी मेहनत थी उस मेहनत से वो वहां पर पहुंची थी और उसके सपने भी बिखेर दिए और तमाम चीजें भी हो गई।
नहीं, ये तो सही है, जब हम सब हमें भगवान का दर्जा दे रहे हैं तो भगवान की तरह ट्रीट भी, अगर हम किसी का इलाज कर रहे हैं और हम गवर्नमेंट से भी ये चाहते हैं और हम कॉलेज वालों से भी ये चाहते हैं कि सिक्योरिटी गार्ड्स बढ़े, स्ट्रीट लाइट्स लगे, हमारे लिए पर्सनल रूम्स हो, पैनिक बटन्स हो, जिसकी वजह से अगर हमें कभी भी कुछ ऐसा फील हो कि हम एक अनसेफ पोजीशन पे हैं तो हमारे लिए प्रॉपर उस तरह के कानून और उस तरह की सेफ्टी रूल्स बनाए जाएं ताकि हमें कोई भी दिक्कत हो तो हमारे लिए कोई हो। इसका मतलब ये नहीं कोई हम इस प्रोफेशन की बात नहीं है, कहीं भी प्रोफेशन, ये नहीं है कि सिर्फ पहला रेप यहाँ हो रहा है, हर जगह होता है। तो कोई घर वाला कभी भी ये नहीं चाहता कि उसकी लड़की बाहर जाए, वो मेहनत करके एक इंस्टीट्यूशन में है तो वो एक इंस्टीट्यूशन की जिम्मेदारी है कि लड़की को सेफ रखे, अपनी वर्क फोर्स को सेफ रखे। तो अगर कुछ ऐसा हो रहा है तो सब लोगों का फिर मॉरल बहुत डाउन हो जाता है कि हमें या तो डॉक्टर बनने की ज़रूरत नहीं है, हमें लोगों को इतना सेवा करने की फिर ज़रूरत ही नहीं है, अगर हमारी प्रोटेक्शन के लिए कुछ नहीं किया जा रहा है तो।
कह रहे हैं कि बहुत ज्यादा मॉरल डाउन हुआ है इस तरह की घटना से।
हाँ सर, बहुत ज़्यादा हुआ है। और हम लोग यहाँ पे मतलब आते हैं, इतना मेहनत करते हैं, इस, इस प्रोफेशन में आते हैं, दो साल हमें लगते हैं नीट क्लियर करने के लिए, इतना हार्ड वर्क करते हैं, फिर इस प्रोफेशन में आते हैं और लोगों की जान बचाते हैं, लेकिन हम खुद ही जहाँ हम ड्यूटी कर रहे हैं वहीं नहीं सेफ़ हैं। तो हमें तो आवाज़ उठानी पड़ेगी ना इस चीज़ के लिए। इस चीज़
लेकिन देख रहा हूं कि गर्ल्स भी बेहद गुस्से में, लड़ाई इस बार आर पार की है।
हाँ, आर पार की है।
आर पार की। बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए तमाम जो रेजिडेंट डॉक्टर्स हैं मेरठ मेडिकल कॉलेज के, पिछले कई दिनों से इसी तरीके से अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। और आपने देखा जो गर्ल्स हैं, सबसे ज़्यादा जो परेशानी है वो उनके सामने है कि परिवार के जो लोग हैं वो एक भरोसा करके एक इस उम्मीद में भेजते हैं कि बेटी जाएगी कुछ बड़ा करे, लेकिन उसके साथ जब इस तरीके की दरिंदगी हो जाती है तो ये देखिए तस्वीरें और आक्रोश और किस तरीके से यहाँ पर वी वांट जस्टिस के जो नारे हैं वो यहाँ पर लगाए जा रहे हैं। और ये गुस्सा खाली मेरठ में नहीं है, पूरे देश में नजर आ रहा है। और रेजिडेंट डॉक्टर्स ने सीधा ऐलान कर दिया है कि एक दो दिन और देख रहे हैं, लेकिन उसके बाद ज़रूरत पड़ी तो फिर जो इमरजेंसी सेवाएं हैं उन इमरजेंसी सेवाओं को भी ठप कर देंगे। मांग भी जायज़ है, गुस्सा भी जायज़ है और नज़रें अब सबकी इस बात पर टिकी हैं कि आखिर पश्चिम बंगाल में जो ये दरिंदगी की घटना हुई, उन दरिंदगों के खिलाफ क्या सख्त एक्शन होगा और क्या कड़ी कार्रवाई होगी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।